हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment में। vodafone idea इस शेयर को लेकर हमने अपने चैनल्स पर पहले काफ़ी वीडियोस डाली हैं और हाई रिस्क इन्वेस्टर के लिए रिकमेंडेशन भी दी थी। पर फ्रेंड्स, करंट सर्कमस्टांसेस में जहां कंपनी ना तो फंड रेज कर पा रही है और सुप्रीम कोर्ट से भी AGR कैलकुलेशन को लेकर कंपनी को मायूसी हाथ लगी है, ऐसे में यहाँ कंपनी के भविष्य पर सवालिया निशान खड़ा हो गया है कि आने वाले टाइम में कंपनी सरवाइव भी कर पाएगी या नहीं, और शेयर प्राइस में भी हमें ज़ोरदार गिरावट देखने को मिली है। तो ऐसे में बड़ा क्वेश्चन आता है कि निवेशक अब इस शेयर में क्या करें, vodafone idea का फ्यूचर अब क्या हो सकता है, डिटेल में इस बारे में हम बात करने वाले हैं। अगर आपके पास vodafone idea का शेयर है तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और ध्यान से समझिए कि कंपनी के पास अब क्या ऑप्शंस बचे हैं और इन्वेस्टर्स को अब इस शेयर में क्या करना चाहिए। फ्रेंड्स, सुप्रीम कोर्ट में जो कल हियरिंग हुई, वहाँ पर फ्राइडे को कल सुप्रीम कोर्ट ने जो है उस एप्लीकेशन को डिसमिस कर दिया जहां पर AGR की कैलकुलेशंस को लेकर जो है एप्लीकेशंस टेलीकॉम कंपनी ने डाली थी कि जो TRAI ने जो AGR की फिगर्स दी हैं उसमें एरर है, वो गलत है और उनका जो अपना कंप्यूटेशन है, अपनी कैलकुलेशन है, वो लगभग उससे हाफ है। तो यहाँ पर उस एप्लीकेशन को सुप्रीम कोर्ट ने डिसमिस कर दिया, जिसके बाद हमें vodafone idea के शेयर में एक ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली, क्योंकि vodafone idea इस डिसीजन से सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ है, सबसे ज़्यादा इफेक्टेड हुआ है। लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट में, q4 के रिजल्ट में भी मैनेजमेंट ने ये बात बोली थी कि उन्हें उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट से उनको कुछ राहत मिल सकती है और उनकी कैलकुलेशन के हिसाब से जो AGR के ड्यूज़ हैं वो इक्कीस साढ़े इक्कीस हज़ार करोड़ के बैठते हैं, जो लगभग जो है कैलकुलेटेड AGR ड्यूज़ से आधे के आसपास हैं। तो वहाँ पर अगर यहाँ से कोई रिलीफ उनको मिलती तो कंपनी के लिए एक संजीवनी की तरह होता, पर इसके बाद इनके पास लीगल ऑप्शन सारे ख़त्म हो चुके हैं और इनको AGR का ये भारी भरकम ड्यूज़ अगले 10 साल के इंस्टॉलमेंट में पे करना पड़ेगा। अभी लगभग 10% के आसपास ही ड्यूज़ इन्होंने पे किया है। भारी भरकम AGR ड्यूज़ अभी भी इनको अगले 10 साल में पे करना है। फ्रेंड्स, vodafone idea में लास्ट ईयर भी हमने काफ़ी डिस्कशंस किए अपने चैनल पे, काफ़ी वीडियोस बनाई और आपको बताया कि कंपनी जो है आने वाले टाइम में ग्रो कर सकती है और यहाँ पर जो है हाई रिस्क इन्वेस्टर के लिए एक बड़ा दाव हो सकता है। vodafone idea में जो सबसे बड़ा ट्रिगर था लास्ट ईयर वो था फंड रेजिंग का। कंपनी ने लाख कोशिश के बावजूद भी पिछले एक साल से फंड रेज नहीं कर पाए हैं और ना ही कोई मेजर डेवलपमेंट वहाँ पर हुआ है।
इनके पास करंट में जितना कैश फ्लो है उससे ही मुश्किल से दो तीन क्वार्टर सर्वाइव कर सकते हैं और फंड रेजिंग में जो लगातार डिले हो रही है उसने कंपनी के भविष्य पर ही सवाल के निशान खड़ा कर दिया है कि कंपनी आगे जाके सर्वाइव कर पाएगी या नहीं। भारी भरकम AGR ड्यूज़ के साथ में लगभग एक लाख करोड़ के आसपास की डेट इनकी बुक्स पर है। तो अब इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए? फ्रेंड्स, आपको बहुत ही ध्यान से ये चीज़ समझनी है। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर कंपनी जो है पंद्रह बीस हज़ार करोड़ का जो फंड रेजिंग की बात चल रही है, इक्विटी के थ्रू अगर वो कर भी लेती है वो तो वो एक शॉर्ट टर्म पॉजिटिव है कंपनी के लिए कि उसमें से कुछ फंड से जो है ये अपना कैपेक्स कर सकते हैं फाइव जी के लिए और बाकी फंड से जो इनका आउटफ्लोज है AGR के ड्यूज़ और स्टैट्यूटरी ड्यूज़ उनको पूरा कर सकते हैं। अगले एक डेढ़ साल के लिए कंपनी का रोड मैप खुल जाएगा और वहाँ पे अगर सब्सक्राइबर बेस में ग्रोथ आती है तो कंपनी रिवाइव कर सकती है। पर इस इंडस्ट्री की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है टैरिफ हाइक का ना होना। पिछले एक साल से टैरिफ हाइक्स की बात चल रही है। ये इंडस्ट्री पूरी तरह से तीन ही प्लेयर हैं, जियो, भारती और vodafone idea. बाकी छोटे मोटे प्लेयर भी हैं, बीएसएनएल जैसे को हम गिन सकते हैं चौथा प्लेयर, पर तीन ही मेजर प्लेयर हैं। इसमें से भी 35-40% मार्केट शेयर अकेले जियो के पास है। यहाँ पर फ्रेंड्स जो टैरिफ में ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली है, डिस्काउंट्स पे जो टैरिफ आए हैं उनमें कंज्यूमर को तो फ़ायदा हुआ है पर कंपनीज की हालत बहुत बुरी तरह बिगड़ी है। भारती एयरटेल का मैनेजमेंट खुद ये बात रिसेंट में कई बार बोल चुका है कि अगर टैरिफ हाइक नहीं होता है तो आगे के लिए कंपनी के लिए बहुत मुश्किल खड़े होने वाली है। और रिलायंस जियो एक लौती कंपनी है जो बड़े प्रॉफिट में है और करंट जो उनकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है, मार्केट स्ट्रैटेजी है, उसको देख के तो बिल्कुल भी नहीं लगता कि नियर टर्म में वो टैरिफ हाइक करेंगे। अब ये जो सेक्टर है इसमें टफ कंपटीशन है, स्टिफ कंपटीशन है। जब तक तीनों कंपनी मिलके टैरिफ ना बढ़ाएं तब तक टैरिफ नहीं बढ़ सकता। कोई अकेली कंपनी टैरिफ नहीं बढ़ा सकती। जो भी कंपनी टैरिफ बढ़ाएगी उसमें से vodafone idea जैसी छोटी कंपनी तो बिल्कुल भी नहीं बढ़ा सकती। जियो अगर टैरिफ बढ़ाता है तो उसके पीछे बाकी दो कंपनीज बढ़ा सकती हैं। अगर भारती एयरटेल vodafone idea में से अकेले कोई टैरिफ बढ़ाता है तो उसका सब्सक्राइबर बेस जियो में शिफ्ट हो जाएगा। कंपटीशन ही इतना टफ है। और करंट का जो इनका ए आर पी यू है vodafone idea का और करंट के जो टैरिफ रेट है उसके साथ में इनको सब सर्वाइव करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। चाहे ये फंड रेज भी कर लें उसके बाद वो एक शॉर्ट टर्म पॉजिटिव तो ज़रूर होगा पर लॉन्ग टर्म में फिर से इनके सर्वाइवल पर इशू आ जाएगा। अब कंपनी के रिवाइवल होने की सिर्फ पॉसिबिलिटी तभी है जब इनको एक फंड तो मिले ही मिले किसी बड़े स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर से या इक्विटी के थ्रू, क्यूआईपी के थ्रू, राइट्स इशू के थ्रू, जैसे भी ये फंड रेस करते हैं।
पर इसके अलावा एक बड़ा टैरिफ हाइक भी इस फील्ड में, सेक्टर में होना चाहिए। अब नियर टर्म में ये दोनों चीज़ें मुझे बहुत मुश्किल लगती हैं कि हो जाएं, तो इसकी वजह से vodafone idea में एक जो रिस्क है वो बहुत ज़्यादा हो गया है। फ्रेंड्स, दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ कि अगर ये कंपनी को कोई टेक ओवर करता है या एनसीएलटी में ये कंपनी जाती है तो यहाँ इक्विटी शेयर होल्डर को कुछ भी नहीं मिलने वाला है, क्योंकि डेट कंपनी पे इतनी ज़्यादा है, उसके अलावा स्टैट्यूटरी ड्यूज़ इतना ज़्यादा है। आपने रिसेंट में भी देखे होंगे डेट रिडन कंपनीज के जो रेजोल्यूशन हुए हैं, आलोक इंडस्ट्रीज, रुचि सोया जैसा एक्सेप्शन छोड़ दें तो वीडियोकॉन हो गया, डीएचएफएल हो गया, वहाँ पर इक्विटी की वैल्यू जीरो हुई है, तो वहाँ पर इन्वेस्टर्स को कुछ भी नहीं मिला है। लक्ष्मी विलास बैंक का केस आपके सामने है। तो यहाँ पर इन्वेस्टर को कुछ मिलेगा अगर ये कंपनी एनसीएलटी रेजोल्यूशन में जाती है, एनसीएलटी में जाती है और या फिर कोई कंपनी इसको टेक ओवर करती है, तो इक्विटी शेयर होल्डर को कुछ भी मिलना बहुत मुश्किल, तो वो तो आप छोड़ दीजिए। दूसरी बात यह है कि रिलायंस की जिस तरह से अग्रेसिव मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है, वहाँ पर वीआई का जो कस्टमर बेस है वो आने वाले टाइम में भी कंटिन्यूसली लूज़ हो सकता है, और टेक्नोलॉजी जिस तरह से चेंज हो रही है उसमें इन्वेस्ट करने के लिए इनके पास पैसा नहीं है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो इन्वेस्ट रहना चाहते हैं, मेरी उनको सलाह है कि वो छोटी क्वांटिटी, यानी कि वो क्वांटिटी जो उनकी जीरो भी हो जाए उनको कोई फ़र्क ना पड़े, उसके साथ बने रहें। हो सकता है कोई बड़ा इन्वेस्टर इस कंपनी के साथ जुड़ जाए। और टैरिफ हाइक पोस्टपेड प्लान्स के अभी भारती एयरटेल ने कुछ टैरिफ हाइक्स किए हैं, इनका भी पोस्टपेड कस्टमर बेस अच्छा है, वहाँ पर भी टैरिफ हाइक आना तय है। इंडस्ट्री में अगर 10-15 परसेंट का टैरिफ हाइक होता है तो फिर से इनका कैश फ्लो थोड़ा पॉजिटिव होगा, कंपनी का रेवेन्यू बढ़ेगा, तो जो है कंपनी रिवाइव कर सकती है। पर करंट सिचुएशन को देखते हुए उसके चांसेस नियर टर्म में काफ़ी कम लग रहे हैं। हो सकता है कोई फंड रेजिंग को लेके न्यूज़ आ जाए तो शेयर थोड़ा सा बढ़ जाए। मेरी सलाह ये है जिनके पास बड़ी क्वांटिटी है, शेयर थोड़ा बढ़ता है तो क्वांटिटी को कम करें और छोटी सी क्वांटिटी के साथ सिर्फ वही इन्वेस्टर्स में बने रह सकते हैं जिनकी रिस्क एपेटाइट बहुत हाई है, और उस कैपिटल के साथ वो इन्वेस्ट करके छोड़ दें कि अगर वो ज़ीरो भी हो जाए तो उनके पोर्टफोलियो पे कोई फ़र्क ना पड़े। नियर टर्म में vodafone idea के रिवाइवल के चांसेस करंट सिचुएशन में बहुत कम लगते हैं, क्योंकि जियो इन टैरिफ्स के साथ काफ़ी अच्छा कर रही है प्रॉफिटेबिलिटी मार्जिन के फ्रंट पे, तो एक बड़ा टैरिफ हाइक वो करें इसके चांसेस बहुत कम है। और जब तक जियो टैरिफ हाइक नहीं करेगा बाकी कंपनीज भी टैरिफ हाइक करने के चांसेस बहुत कम हैं। और vodafone idea का छोटे टैरिफ हाइक से कुछ नहीं होने वाला, एक बड़ा tariff hike medium to long term में इनको चाहिए, जिसके चांसेस तो फिलहाल ना के बराबर लगते हैं। और इस वजह से कंपनी का जो है अगले 2-3 क्वार्टर के बाद जो है क्या इसका फ्यूचर होगा उसको लेकर भी एक सवालिया निशान खड़ा हो गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ क्लियर कट स्ट्रेटेजी है कि बड़ी क्वांटिटी के साथ वीआई में बने ना रहें, सिर्फ वही क्वांटिटी हाई रिस्क इन्वेस्टर अपने पास रख के चलें कि वो जीरो भी हो जाए तो उन्हें कोई फ़र्क ना पड़े, और कंपनी रिवाइव करती है तो ऑब्वियसली उनका बड़ा पैसा यहाँ पर बन सकता है। देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा आगे किस तरह के डेवलपमेंट्स vodafone idea और पर्टिकुलरली टेलीकॉम सेक्टर में हमें देखने को मिलते हैं।
आप बने रहिए हमारे चैनल ease My Investment के साथ। कोई भी डेवलपमेंट मार्केट का होता है तो हम उसको अपने चैनल पर ज़रूर कवर करते हैं। फ्रेंड्स, फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी हो feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ease My Investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.